घर बनाते समय रखें इन बातों का विशेष ध्यान, पाएँ सुख समृद्धि और धन लाभ। हर व्यक्ति अपने जीवन में सुख समृद्धि, तरक्की और हर एक व्यक्ति के साथ अपने अच्छे संबंध चाहता है। हालाँकि कई बार अनेक प्रयासों के बावजूद दुख और परेशानियाँ हमारे जीवन पर हावी हो जाती हैं। जीवन के संघर्षों के बीच एक सुंदर घर परिवार होने की लालसा सभी मनुष्यों में होती है। ऐसे में यदि आप अपने सपनों का घर बनवाने की सोच रहे हैं तो वास्तुशास्त्र में दी गई सलाहों की अवमानना बिल्कुल ना करें। वहीं कुछ विशेष बातों का ख्याल भी रखें। आइए आज हम आपको कुछ विशेष Vastu Tips बताते हैं जो आपके नए घर को खुशियों से भर देने में मददगार साबित होंगी। आइए जानते हैं घर के लिए महत्वपूर्ण Vastu Tips. नंबर एक, अगर आप नया घर बनवाना चाहते हैं तो सबसे पहले इसके लिए शुभ माह का चयन करें। वैशाख, श्रावण, कार्तिक और फाल्गुन मास में घर बनाना शुरू करना बहुत शुभ होता है। माना जाता है कि इन माह में शुरू किए गए काम से आरोग्य और धन धान्य की प्राप्ति होती है। नंबर दो, घर के एंट्रेंस गेट पर तुलसी का पौधा अवश्य रखें। तुलसी का पौधा भगवान विष्णु से संबंधित है और इसके अलावा इसके कई औषधीय फायदे भी होते हैं। यह नेगेटिव एनर्जी को अवशोषित करके पॉजिटिव एनर्जी को बढ़ाता है। तुलसी के पौधे को घर की पूर्व दिशा में रखना चाहिए। इसके अलावा इसे उत्तर या उत्तर पूर्व दिशा में खिड़की के पास रखा जा सकता है। नंबर तीन, घर हमेशा हर तरफ से खुला होना चाहिए। इसका मतलब यह है कि यह किसी भी अन्य इमारत से सटा नहीं होना चाहिए, यानी दो घरों में एक आम दीवार नहीं होनी चाहिए। घर के चारों तरफ खाली जगह छोड़ना उत्तम माना जाता है। नंबर चार, उत्तर और पूर्व दिशा के दरवाजे और खिड़कियाँ दक्षिण और पश्चिम दिशा की तुलना में बड़ी होनी चाहिए। दक्षिण और पश्चिम दिशा में खिड़कियाँ न बनवाएँ। नंबर पाँच, बाहरी फर्नीचर को दक्षिण पश्चिम दीवार के पास रखना चाहिए। फर्नीचर में अधिक से अधिक लकड़ी से बनी वस्तु का ही प्रयोग करें। प्लास्टिक से बनी चीज़ों का उपयोग करने से बचें। धातु से बने फर्नीचर का उपयोग नहीं करना चाहिए। यह हमारे चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न कर देता है, जिससे नेगेटिव एनर्जी में वृद्धि होती है। नंबर छः, वास्तुशास्त्र के अनुसार जल का भंडारण ईशान कोण में शुभ माना जाता है। ऐसे में पानी का भंडारण या भूमिगत टैंक या बोरिंग उत्तर या पूर्व दिशा में करवाना चाहिए। नंबर सात, यदि आप चाहते हैं कि आपका नया मकान आपके लिए लक्की साबित हो तो आप उसमें अपने धन रखने का स्थान हमेशा वास्तु के अनुसार ही बनाएँ। वास्तु नियमों के अनुसार कभी भूलकर भी अपने धन स्थान को आग्नेय कोण में नहीं बनाना चाहिए। इस स्थान पर रखे धन का शीघ्र ही नाश हो जाता है।
वास्तु के अनुसार धन स्थान के लिए सबसे उत्तम दिशा उत्तर पूर्व होती है, जो कि कुबेर की दिशा मानी गई है। नंबर आठ, घर में रसोई बनाने के लिए आग्नेय कोण को सबसे महत्वपूर्ण दिशा माना जाता है, यानी आप जब भी किचन बनाएं तो आग्नेय कोण में ही बनाएं। इसके साथ ही घर का टॉयलेट बनाने के लिए सबसे अच्छा स्थान दक्षिण पश्चिम और दक्षिण दिशा को माना जाता है। नंबर नौ, मेन गेट के जरिए लोग घर के अंदर प्रवेश करते हैं। इसके साथ ही तरह तरह की ऊर्जा भी इसी रास्ते से होकर घर के अंदर प्रवेश करती है। घर में लगे बाकी दरवाज़ों की तुलना में घर का मेन गेट बड़ा होना चाहिए। यह लकड़ी का बना हुआ होना चाहिए। मेन गेट को उत्तर, उत्तर पूर्व या पश्चिम दिशा में बनाना चाहिए। नंबर दस, वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में सीढ़ी बनवाने के लिए दक्षिण पश्चिम यानी कि नैऋत्य कोण को सबसे ज़्यादा शुभ माना गया है। वास्तु के अनुसार इस दिशा में बनी सीढ़ी घर के लिए शुभता और सौभाग्य को बढ़ाने वाली होती हैं। वास्तु के अनुसार बनी सीढ़ी के शुभ फल से घर में रहने वाले सभी लोग सुखी, समृद्ध और निरोगी रहते हैं। नंबर ग्यारह, घर के मंदिर को हमेशा उत्तर पूर्वी दिशा में बनवाना चाहिए, क्योंकि इससे सुख समृद्धि और शांति में वृद्धि होती है। नंबर बारह, वास्तु के अनुसार पूजा कराने के बाद ही नए घर में शिफ्ट होना चाहिए। वास्तु पूजा के साथ ही कुलदेव पूजा भी करनी चाहिए। इससे हर तरह का वास्तु दोष मिट जाता है और देवता घर के सदस्यों की रक्षा करते हैं। दोस्तों, आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो और उपयोगी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें, साथ ही कमेंट करके जय माता दी अवश्य लिखें और वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें। आगे भी ऐसे ही बेहतरीन वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। स्वस्थ रहो और मस्त रहो।